पुत्राखंड के दस दिले पिछले एक महने से डेंगू के प्रकोप से जूज रहे हैं। मौसम में बदलाब के साथ ही डेंगू के मामलों में भी कमी आनी शुल हो चुकी है। प्रदेश में अभी तक तकरीवन 2486 मरीजों में डेंगू की पुश्टी हो चुकी है जबकि 14 मरीज डेंगू से अपनी जान भी गबा चुके हैं। स्वास्त विभाग विवर्ष्था दुरुष्ट करने के नाम पर मौसम बदरने का इंतजार करता रहा जिससे डेंगू के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी हुई। स्वास्त बभाग के सचीब जॉक्टर आर राजिश्न कुमार ने कहा कि जैंगो के मामलों में अब कमी देखी जा रही है धीरे धीरे मौसम के तापमान में गराबट के साथ जैंगो के मामले भी कम होते जा रहे हैं वेपक्षी दल की प्रबक्ता गरीमा दसुनी महरानी राज की बीजेपी के प्रबक्ता का कहना है कि स्वस्त बभाग की टीम डेंगो की रुक्थान के साथ साथ डेंगो के मरीजों के लिए भी उच्चित विवस्थाओं के इंतजा में जुटी हुई थी जब कि कॉंग्रिस इस मामले में सिर्फ और सिर्फ राजनीती कर रही है दारा को नफैले इसलिए सरकार एतियात के तौर पर सभी कदम उठा रही है नगर निगम को मान्य मुख्य मंतरी जिसे लेकर मान्या फास्ट डेंटी में लगातार बैठें की की गई निर्देश जारी किये गए अस्पतालों में किसी प्रकार की लापरवाई नहों किसी प्रकार क जाज में कोई दिक्कते नहों और सरकार अपनी तरह से पूरी तरह मुस्तायद है कि इस देंगु को रोकने के लिए क्या उप्चाच कि जाए शर्म की बाद देखिए यह है कि आपका प्री मौनसून कोई तयारी नहीं थी फिर जब मौनसून आया तब भी आप नहीं चेते ज जब रिकॉर्ड तूडिया डेंगु के मरीजों का उसके बाद आप मुस्तायद हुए विपक्षी दलों के नेताओं ने जब भ्रमन किया स्वतालों का आपको आंको देखा हाल दिखाया तब कहीं जाकर आपका विभाग मुस्तायद हुआ लेकिन बात यहां पर यह उठती से जहां पर देहरादून जो जहां पर इनिशेली सबसे जादे केसे से बाद सबसे लभी केसे अभी कम होने शुरू हो गए हैं और आने वाले समय में मैं समझता हूं कि जल्दी केसे बिलकुल हम रूप बिलकुल न्यून यहां